हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप सब लोग। In previous classes we discuss about that EM radiation have dual nature और we can say light have dual nature, particle nature and wave nature. तो जब ये डिस्कवरी हुई इसके बाद scientist discovered that matter also have dual nature. Dual nature is particle nature and wave nature. तो मैटर जो भी है, जो भी कोई चीज़ स्पेस ऑक्यूपाई करती है, उसके पास भी क्या है, ड्यूल नेचर है। ये थ्योरी हमको दी किसने, Dual Nature of Matter की थ्योरी ये हमको दी डी ब्रोगे ने। ठीक है, लिखते डी ब्रोगली है, प्रोनाउंस क्या करते हैं, डी ब्रोगे। तो डी ब्रोगे ने जब इस थ्योरी पर, ये क्या है, थ्योरी नहीं है एक टाइप से, ये हाइपोथेसिस है। मीन्स ये एक टाइप से अजम्पशन था स्टार्टिंग में, उन्होंने कोई एक्सपेरिमेंट करके ये थ्योरी नहीं दी थी, उन्होंने अज्यूम की थी ये थ्योरी। ओके, तो डी ब्रोगी हाइपोथेसिस क्या थी कि डी ब्रोगे ने क्या बोला था कि लाइक जैसे लाइट का ड्यूल नेचर होता है, particle nature and wave nature, तो इलेक्ट्रॉन भी क्या है, इलेक्ट्रॉन के भी साइज क्या है, स्मॉल है, और वेलोसिटी क्या है, ज़्यादा है। फॉर एग्जांपल इलेक्ट्रॉन का मास आपको याद होगा, मास होता है nine point one into ten to the power minus thirty one K G, और स्पीड मैं बता देता हूँ, इलेक्ट्रॉन की स्पीड होती है two point one eight into ten to the power six into approximate hydrogen के लिए बात करेंगे तो इतनी हो जाएगी। ठीक है, मैं जनरल केस नहीं ले रहा हूँ, मैं ओनली हाइड्रोजन के लिए बता रहा हूँ। तो वेलोसिटी कितना हो जाएगी, two point one eight into ten to the power six metre per second. तो इसका भी क्या है, इलेक्ट्रॉन का भी मास स्मॉल है, वेलोसिटी क्या है, ज़्यादा है। तो इलेक्ट्रॉन किसकी तरह बिहेव करेगा, इलेक्ट्रॉन हमारे वेव की तरह बिहेव कर सकता है और पार्टिकल नेचर भी शो कर सकता है। ये चीज़ किसने बताई कि वेव नेचर भी होगा और पार्टिकल नेचर भी होगा, ये हमें डी ब्रोगे ने बताई। ठीक है, तो उसके बाद उसने अपनी थ्योरी को मॉडिफाई कर लिया। उसके बाद जब उसने थ्योरी लगाई तो उसने सारे मैटर के लिए लगाई और उसने बोला था एवरी मैटर, और we can say every moving matter associate with one wavelength, that wavelength is known as de Broglie wavelength. बोला कि कोई भी मैटर जो क्या कर रहा है, मूव कर रहा है, कोई भी मैटर जो मूव कर रहा है उसके साथ एक वेवलेंथ एसोसिएट होगी। तो ये मैटर if move कर रहा है तो इसके साथ क्या होगी, एक वेव होगी। ठीक है, और इस वेव का नाम क्या दिया, डी ब्रोगे वेव, और इसकी वेवलेंथ को क्या बोलेंगे, डी ब्रोगे वेवलेंथ। ओके, तो चलो ये तो हमने समझ लिया क्या क्या है। अब हम देखते हैं कि हम किस किस ऑब्जेक्ट के लिए, अच्छा पहले कैलकुलेशन की बात कर लें, फॉर्मूला। ठीक है, इफ मैं बोलूं कि ये ऑब्जेक्ट मेरा पार्टिकल भी है और यही ऑब्जेक्ट क्या है मेरा वेव है, ठीक है। मैं बोलूं इलेक्ट्रॉन क्या है, पार्टिकल भी है और इलेक्ट्रॉन ही क्या है, वेव है। तो इफ इलेक्ट्रॉन चाहे पार्टिकल हो, इफ इलेक्ट्रॉन वेव हो, है तो इलेक्ट्रॉन ना, तो उसकी एनर्जी क्या रहेगी, सेम रहेगी ना। इफ मैं बोलूं ये इलेक्ट्रॉन वेव है, उसकी एनर्जी कुछ है, इफ थोड़ी देर बाद बोलूं ये इलेक्ट्रॉन पार्टिकल है, तो भी एनर्जी क्या होगी, सेम होगी ना। एनर्जी का फॉर्मूला आइंस्टाइन ने दिया था, मैटर की एनर्जी का फॉर्मूला क्या था, एम सी स्क्वायर ना। और प्लैंक ने हमारी वेव की एनर्जी का फॉर्मूला दिया क्या, एच सी बाई लैम्डा। तो एक सी से आपका एक सी कैंसिल, तो आप ये लिख सकते हैं lambda equal to H divide by M C ना। बट एक चीज ध्यान दीजिए, एच बाई एम सी हम लिखने वाले थे, बट जो भी इलेक्ट्रॉन है, जो भी हमारा पार्टिकल है मैटर, हर पार्टिकल तो लाइट की स्पीड से मूव नहीं करेगा, तो हमको यहाँ पे एम सी नहीं लिखना चाहिए। एग्जैक्ट फॉर्मूला क्या हो जाएगा, lambda equal to H divide by M V. तो आप कौन सा फॉर्मूला यूज करेंगे, एम वी। क्यों हमने सी क्यों नहीं यूज किया, सी स्पीड ऑफ लाइट थी, E M radiation speed of light से मूव करते हैं, बट जो हमारा मैटर है या जो इलेक्ट्रॉन है वो तो स्पीड ऑफ लाइट से मूव नहीं करेगा, तो हमने क्या यूज किया formula, M V. Mass into velocity आपने पढ़ा होगा क्या होता है, मोमेंटम होता है। तो आप फॉर्मूला क्या यूज करेंगे, H divide by P use कर सकते हैं। पी क्या है, मोमेंटम है, एच आपका प्लैंक कांस्टेंट। If suppose मैं इस एम वी को काइनेटिक एनर्जी में चेंज करने का ट्राई करूं, ठीक है, काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला आपको पता है बच्चों क्या होता है, काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला होता है हाफ एम वी स्क्वायर। तो मुझे इसको एम वी स्क्वायर में चेंज करना है, तो मैंने क्या किया, मैंने इस एम वी को टू से मल्टीप्लाई कर दिया, टू से डिवाइड कर दिया। कोई टेंशन है बच्चों? नहीं। टू से मल्टीप्लाई किया, टू से क्या किया, डिवाइड किया, इसका स्क्वायर भी कर दिया और इसका रूट भी ले लिया, ठीक है। सेम टाइम पे स्क्वायर किया और सेम टाइम पे हमने क्या ले लिया, रूट ले लिया। तो अब क्या हुआ, अब इसको देखिए आप, एच डिवाइड बाई, मैं कुछ कुछ चीज़ें अलग कर लेता हूँ, ये टू को मैं बाहर ले लेता हूँ, टू, ये क्या है, एम स्क्वायर है, तो मैं एक एम को बाहर ले लेता हूँ। अब अंदर क्या बचा, ये one by two, M square में से एक एम ले लिया तो अंदर कितना है, एक एम, और ये क्या है, वी स्क्वायर। इस हाफ एम वी स्क्वायर को हम क्या लिख सकते हैं, काइनेटिक एनर्जी ना। तो फॉर्मूला क्या हो गया, H divide by root under two M into kinetic energy. तो आप ये फॉर्मूले यूज कर सकते हैं डी ब्रोगे वेवलेंथ फाइंड करने के लिए। इफ आपके पास मास और वेलोसिटी है तो आप ये फॉर्मूला यूज करेंगे, lambda equal to H upon M V. If आपके पास मोमेंटम है तो आप फॉर्मूला क्या यूज करेंगे, एच अपॉन पी, ओके। और इफ आपके पास काइनेटिक एनर्जी गिवन है तो आप फॉर्मूला क्या यूज करेंगे, H divide by two M K.
बात समझे बच्चों? तो ये आपके पास तीन फॉर्मूले आ गए। काइनेटिक एनर्जी है तो ये फॉर्मूला यूज करेंगे, मोमेंटम है तो ये, और मास और वेलोसिटी है आपके पास तो ये फॉर्मूला हम लोग यूज करेंगे, ठीक है। बट डी ब्रोगली ने स्टार्टिंग में इलेक्ट्रॉन पे थ्योरी दी थी, तो हम लोग सोचते हैं फॉर एग्जांपल जैसे मैं मूव करता हूँ तो मैं तो आप लोगों को पार्टिकल ही दिख रहा हूँ, मैं वेव की तरह तो मूव नहीं कर रहा हूँ ना, या कोई भी बॉल ना, इलेक्ट्रॉन है, जैसे इलेक्ट्रॉन मूव करता है तो इलेक्ट्रॉन को तो हम देख ही नहीं सकते, बट जब भी हम कोई गेम खेलते हैं तो उसमें जब बॉल फेंकते हैं ना, तो बॉल भी जब मूव करती है तब उसमें तो हमको कोई वेव नहीं दिखती, तो क्या हमारी वेव नेचर अप्लीकेबल होगा एक सिंपल बॉल के लिए? ठीक है, उसको हम कैलकुलेट करके फाइंड करने की ट्राई करते हैं कि एक बॉल के लिए उसकी वेवलेंथ क्या आएगी और एक इलेक्ट्रॉन के लिए वेवलेंथ क्या आएगी। तो बच्चों हम किसके लिए कैलकुलेट कर रहे हैं, एक बार तो हम बॉल के लिए कैलकुलेट करेंगे और एक बार हम इलेक्ट्रॉन के लिए डी ब्रोगली वेवलेंथ कैलकुलेट करेंगे। ओके, सपोज जो हमारी बॉल है उसका मास कुछ होगा, मास अराउंड होता होगा हंड्रेड ग्राम, तो मैं इसको मान लेता हूँ मास कितना है हमारा हंड्रेड ग्राम। और आप क्या किस में पुट करेंगे मास, केजी में ना, एम के एस यूनिट में मास किसमें लेते हैं हम, किलोग्राम में लेते हैं। किलोग्राम में इसको चेंज करेंगे तो आपका आ जाएगा जीरो पॉइंट वन के जी। और वेलोसिटी कितनी होती होगी, ten metre twenty metre per second होती होगी। तो मैं अपनी कैलकुलेशन इजी रखने के लिए मान लेता हूँ मेरी वेलोसिटी है बॉल, मैंने किस स्पीड से फेंकी है, टेन मीटर पर सेकेंड से। अब मैं कैलकुलेट करूंगा मेरी wavelength lambda equal to de Broglie wavelength equal to H upon M V. H हमारा प्लैंक कांस्टेंट, प्लैंक कांस्टेंट की वैल्यू कितनी थी, six point six two six into ten to the power minus thirty four joule second, divide by mass, mass कितना है हमारा जीरो पॉइंट वन ना, इंटू स्पीड कितनी है, वेलोसिटी कितनी है टेन। ओके, तो आप पॉइंट वन को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन हो जाएगा, तो आपका लैम्डा इक्वल टू डायरेक्टली क्या आ जाएगा six point six two six into ten to the power minus thirty four, और लैम्डा की यूनिट क्या होती है मीटर, तो इतना मीटर। इफ इसको आप मान लीजिए नैनोमीटर या आर्मस्ट्रॉन्ग में चेंज करते हैं, आपको पता होगा वन नैनोमीटर इक्वल टू क्या होता है ten to the power minus nine metre, और वन आर्मस्ट्रॉन्ग इक्वल टू कितना होता है ten to the power minus ten metre. Suppose मैं इसको आर्मस्ट्रॉन्ग में चेंज करता हूँ, ठीक है, मैं इसको किसमें चेंज करता हूँ, आर्मस्ट्रॉन्ग में चेंज करता हूँ, तो ये वैल्यू आ जाएगी around six point six two six into ten to the power minus thirty four को क्या लिख सकते हैं minus twenty four and minus ten, और ten to the power minus ten किसके इक्वल होता है आर्मस्ट्रॉन्ग के, तो हमने लिख दिया आर्मस्ट्रॉन्ग। ओके, तो आप सोचिए ये लैम्डा तो बहुत कम है, ये वेवलेंथ कितनी है ten to the power minus twenty four, मतलब अप्रोक्सीमेट बहुत कम है। आर्मस्ट्रॉन्ग में चेंज करने के बाद भी वेवलेंथ क्या है हमारे लिए कोई मतलब सेंस ही नहीं प्रोड्यूस करती, ten to the power minus twenty four. एक तो हमने ten to the power minus ten अलग कर दिया पहले से, फिर भी क्या है, ये वेवलेंथ बहुत कम है। इस वेवलेंथ को एक टाइप से हम कैलकुलेट नहीं कर सकते हैं, तो इसके लिए हमें वेव कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है। तो हम नॉर्मली क्या बोलते हैं बॉल के लिए, बॉल किस नेचर को फॉलो करेगी, बॉल हमारे वेव नेचर को फॉलो करेगी, ठीक है। ओ सॉरी, बॉल कौन से नेचर को फॉलो करेगी, बॉल हमारे पार्टिकल नेचर को फॉलो करेगी। क्यों? वेव नेचर फॉलो करने के लिए तो उसके पास कुछ वेवलेंथ होनी चाहिए ना। मान लो टेन नैनोमीटर, ट्वेंटी नैनोमीटर या फोर हंड्रेड नैनोमीटर, फाइव हंड्रेड नैनोमीटर या टेन आर्मस्ट्रॉन्ग, ऐसा कुछ वेवलेंथ आता है तो हम मानते ही। जैसे हमारे आपको याद होगा हमने जो हमारी विजिबल लाइट बताई है उसकी रेंज क्या बताई थी, फोर हंड्रेड से सेवन फिफ्टी नैनोमीटर। यहाँ क्या आ रही है, ten to the power minus twenty four, ये तो कोई सेंस ही प्रोड्यूस नहीं कर रही, ठीक है। सेम हम लोग इलेक्ट्रॉन के लिए बात करें, चलो इलेक्ट्रॉन का मास आपको याद होगा कितना है, nine point one into ten to the power minus thirty one K G. और वेलोसिटी हाइड्रोजन एटम के लिए मैंने इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी कैलकुलेट कर रखी है, कितनी थी, two point one eight into ten to the power six metre per second. ये कैलकुलेशन किस, किसने की थी, ये बोर ने की थी, ठीक है। बोर की कैलकुलेशन से आया था, बोर ने जो एनर्जी और का फॉर्मूला दिया था वहां से हमने क्या किया, इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी फाइंड की थी। ओके, चलिए अब इसमें पुट कर देते हैं, लैम्डा इक्वल टू क्या हो जाएगा, H upon M V, H divide by mass, mass कितना है nine point one into ten to the power minus thirty one और वेलोसिटी कितनी है two point one eight into ten to the power six. इसको जब आप सोल्व करेंगे तो अप्रोक्सीमेट, अप्रोक्सीमेट आपका आंसर आएगा थ्री पॉइंट टू आर्मस्ट्रॉन्ग। अप्रोक्सीमेट आपका आंसर कितना आएगा, थ्री पॉइंट टू आर्मस्ट्रॉन्ग। तो हाँ, ये आपके कुछ सेंस प्रोड्यूस करती है। हमने बोला ना four hundred nanometre, five hundred nanometre, ten angstrom, twenty angstrom, ऐसा कुछ होगा तो हम मान लेंगे। तो हाँ, इलेक्ट्रॉन हमारा वेव नेचर शो करता है, बट बॉल हमारे लिए एक टाइप से वेव नहीं है। हाँ, एक वेव एसोसिएट है, इससे एक वेव एसोसिएट है जिसकी वेवलेंथ है six point six two six into ten to power minus twenty four angstrom, but ये तो कोई सेंस ही प्रोड्यूस नहीं कर रहा ना, कुछ वैल्यू होती है जिसको हम अज्यूम कर सकते हैं, वो तो मानते ही ना। हाँ, इलेक्ट्रॉन हम बोलेंगे वेव नेचर भी फॉलो करेगा और हमारा पार्टिकल नेचर भी फॉलो करेगा। तो इसके बाद ठीक है, स्टार्टिंग में तो ये सब क्या थी, हाइपोथेसिस थी, मीन्स इसको किसी ने एक्सपेरिमेंटली प्रूव नहीं किया था। डी ब्रोगे ने डायरेक्ट बोल दिया था कि हाँ ऐसा कुछ होता है कि इलेक्ट्रॉन वेव नेचर भी शो करता है और पार्टिकल नेचर भी शो करता है, ठीक है। इसके बाद एक एक्सपेरिमेंट हुआ जिसने डेविसन और जर्मन ने डेविसन एंड जर्मन ने प्रूव किया था। इन दोनों साइंटिस्ट ने कोई एक्सपेरिमेंट किया और उसने प्रूव कर दिया। क्या एक्सपेरिमेंट है आपको समझने की जरूरत नहीं, बस आपको ये याद रखना है कि इन दोनों ने प्रूव कर दिया था कि इलेक्ट्रॉन किस नेचर को शो करता है, इलेक्ट्रॉन के पास वेव नेचर भी होता है और पार्टिकल नेचर भी होता है। ठीक है, अच्छा, इसके बाद इस थ्योरी को, डी ब्रोगली थ्योरी को हम थोड़ा सा मॉडिफाई करके बोलते हैं। क्या बोलेंगे कि एवरी माइक्रोस्कोपिक मूविंग पार्टिकल, ठीक है, हमने चेंज कर दिया, हमने हर ऑब्जेक्ट के लिए नहीं बोला, हमने किसके लिए बोला, माइक्रोस्कोपिक, जो छोटा पार्टिकल है, for example electron, every microscopic moving particle have wave nature and the wavelength of that particle is known as de Broglie wavelength. समझे, जो हमारा माइक्रोस्कोपिक मूविंग पार्टिकल है वो वेव नेचर को शो करेगा, हर पार्टिकल के बारे में नहीं बोल रहे हम। ठीक है, मेरे में आप ये वेव कैलकुलेट करोगे तो ten to the power minus twenty four angstrom, minus twenty five angstrom, जिसकी कोई सेंस ही नहीं है। ठीक है, तो आप किसके लिए वेव कैलकुलेट करेंगे नॉर्मली, माइक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट के लिए। ठीक है, तो ये थ्योरी किसके लिए अप्लाई होगी, हमारे माइक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट के लिए अप्लाई होगी। फॉर एग्जांपल इलेक्ट्रॉन, जिसका मास भी कम हो और वेलोसिटी ज्यादा हो। जैसे हमको पता कैसे चला, ये हम देख के बता सकते हैं, लैम्डा इक्वल टू क्या आता है, एच अपॉन एम वी। तो lambda is inversely proportional to mass था, तो मास जितना कम होगा वेवलेंथ उतनी ज़्यादा होगी। तो हमको एक वेवलेंथ ज़्यादा रखनी है, हम चाहते हैं वेवलेंथ को हम कैलकुलेट करें, कुछ आए जिसको हम यूज कर सकें, तो उसके लिए मास का क्या होना चाहिए, मास कम होना चाहिए जो इलेक्ट्रॉन में होता है। डी ब्रोगली की थ्योरी के बाद हाइजेनबर्ग ने अभी अपना प्रिंसिपल दिया। ठीक है, देखते हैं Heisenberg's Uncertainty Principle. ओके, अब इसने क्या बोला, इसने बोला कि इलेक्ट्रॉन जो भी माइक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट है वो किस नेचर को फॉलो करता है, वेव नेचर को फॉलो करता है। माइक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट किस नेचर को फॉलो करता है, वेव नेचर को फॉलो करता है। तो जब ये वेव नेचर को फॉलो करता है तो क्या आप इसकी एग्जैक्ट पोजीशन और मोमेंट, एग्जैक्ट पोजीशन और वेलोसिटी एक टाइम पे निकाल सकते हैं, मोमेंट, मोमेंटम निकाल सकते हैं एक टाइम पे? नहीं, क्योंकि ये पार्टिकल तो है नहीं कि मैं हूँ, मेरे को तो आप देखोगे और बता दोगे सर आपकी पोजीशन एग्जैक्टली ये है और आप इस स्पीड से मूव कर रहे हैं। इसने क्या बोला, it is impossible to determine, it is impossible to determine the exact position and momentum simultaneously for microscopic moving object. क्या बोला, it is impossible to calculate position and momentum simultaneously exactly for microscopic moving object. There should be some error. If हम लोग एक माइक्रोस्कोपिक मूविंग ऑब्जेक्ट का सेम टाइम पे, साइमल्टेनियसली मतलब सेम टाइम पे इफ हम लोग पोजीशन और मोमेंटम कैलकुलेट करेंगे, तो इसने बोला था there should be some error and the, the error, the multiplication of their errors is minimum h upon 4 pi. Error in position को डिटर को डिनोट करें हम डेल्टा एक्स से, और एरर इन मोमेंटम को डिनोट करें हम डेल्टा पी से। इफ इन दोनों की एरर को हम मल्टीप्लाई करेंगे तो मिनिमम वैल्यू कितनी आएगी अब आपकी, h upon four pi. Means in error का multiplication h upon four pi से या तो बड़ा होगा या क्या होगा, इक्वल होगा। ये किसने दिया है, ये हाइजेनबर्ग ने दिया है। ये है हमारा Heisenberg Uncertainty Principle. क्या बोला, it is impossible to determine the exact momentum and position of microscopic moving object. ठीक है, ये इम्पॉसिबल है इन दोनों की आप एग्जैक्ट वैल्यू फाइंड कर लें पोजीशन और मोमेंटम की, इफ वो ऑब्जेक्ट क्या कर रहा है, मूव कर रहा है। या तो आप पोजीशन कैलकुलेट कर पाएँगे या आप मोमेंटम कैलकुलेट करेंगे, बट if एक साथ आपने दोनों चीजें कैलकुलेट कर ली तो आपकी क्या होगी, एरर होगी। ये दोनों आंसर सही नहीं होंगे और इन एरर का मिनिमम मल्टीप्लिकेशन कितना होगा, एच अपॉन फोर पाई। एक बात करें पोजीशन की, नॉर्मली ये थ्योरी किस पे अप्लाई करेंगे, माइक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट कौन सा होगा जो मूव कर रहा है, इलेक्ट्रॉन ना, मेनली किसके लिए अप्लाई करेंगे, इलेक्ट्रॉन के लिए अप्लाई करेंगे। बात करें मोमेंटम की, मोमेंटम क्या होता है, मास इनटू वेलोसिटी। तो आपका एरर किसमें होगी, मास में नहीं, मास तो आपका इलेक्ट्रॉन का पता है कितना है, nine point one into ten to the power minus thirty one K G. तो आपकी एरर किसमें होगी, वेलोसिटी में होगी। तो आप इसको ऐसा लिख सकते हैं, delta x equal to M delta V. Mass में कोई एरर नहीं है, किसमें एरर है, वेलोसिटी में, greater than h upon four pi. और इस मास को उधर लेके जाएँगे तो delta x dot delta v greater than equal to h upon four pi M. ठीक है, तो ये दो फॉर्मूले हो गए आपके। I hope आपको समझ आ गया होगा ये चीज़। ठीक है, और ये, ये भी किसके लिए अप्लाई करते हैं, ये प्रिंसिपल भी हम लोग, ये प्रिंसिपल भी नॉर्मली इलेक्ट्रॉन के लिए अप्लाई करते हैं, और पीछे वाला डी ब्रोगली वाला भी कैलकुलेट किसी के लिए भी कर सकते हैं। मैंने बॉल के लिए कैलकुलेट किया था डी ब्रोगली वेवलेंथ, ठीक है, बट यूज मेनली किसके लिए होता है, हमारे माइक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट्स के लिए यूज होता है। ठीक है, चलो इसमें कुछ कैलकुलेशन देख लेते हैं हम लोग ना इसकी। So students, our question is calculate the error in momentum if error in position is 1 आर्मस्ट्रॉन्ग। तो आपकी error in position, error in position को हम किससे डिनोट करते हैं, डेल्टा एक्स इक्वल टू कितना है, 1 आर्मस्ट्रॉन्ग। और हमने बोला है हम एसआई यूनिट को फॉलो करेंगे, आर्मस्ट्रॉन्ग को आप मीटर में चेंज करेंगे, कितना हो जाएगा, ten to the power minus ten metre. ठीक है, तो फॉर्मूला लगाएंगे, कौन सा मोमेंटम वाला लगाना है। हमारे पास दो फॉर्मूला थे, एक तो था delta x into delta P equal to H upon four pi, और दूसरा क्या था, delta x into delta V equal to H upon four pi M. If error in velocity पूछता तो हम ये फॉर्मूला लगाते हैं। अभी क्या पूछा है, मोमेंटम पूछा है, तो ये फॉर्मूला लगाए हमने। डेल्टा एक्स की वैल्यू हमको पता है कितनी, ten to the power minus ten ना, इधर जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा, तो delta P equal to H की वैल्यू पुट कर दिए six point six two six into ten to the power minus thirty four, four pi की वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर ना, डेल, डेल्टा एक्स इस साइड आएगा तो डिवाइड हो जाएगा, वैल्यू कितनी है ten to the power minus ten. आप इसको सोल्व करेंगे आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, ये फर्स्ट टाइप ऑफ क्वेश्चन हो गया। सेकंड क्वेश्चन है फाइंड the, मैं शॉर्ट में लिख देता हूँ, आपको क्या फाइंड करना है, delta x and delta P find करना है। ठीक है, error in position and error in momentum find करना है। If condition क्या गिवन है कि आपकी change in position and change in momentum या फिर uncertainty in position and uncertainty in momentum is equal. ठीक है, तो आपको फाइंड करना है, फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, क्या होगा, delta x into delta P equal to H upon four pi ना, और आपको पता है delta x delta P equal है, तो डेल्टा एक्स डेल्टा पी की जगह आप क्या लिख सकते हैं, delta x equal to H upon four pi. तो ये डेल्टा एक्स स्क्वायर होगा, स्क्वायर उधर जाएगा तो रूट बन जाएगा, क्या हो जाएगा, delta x equal to root under H upon four pi. आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, delta x equal to delta P equal to H upon pi one by two ना, फोर का रूट कितना हो जाएगा टू। ये आपका आंसर हो गया। सेम वे से आपसे ये पूछ सकता था कि find the error in position and velocity if error in position equal to error in velocity, तो आप फॉर्मूला कौन सा अप्लाई करते हैं, आप ये वाला फॉर्मूला अप्लाई करते हैं। ठीक है, ओनली यहाँ पे एम आ जाता है, यहाँ पे आंसर में एम आ जाता है। So student now we know that electron have both particle and wave nature, but in our Bohr's theory ना, in our Bohr's theory, Bohr's atomic theory, we used electron as particle. Means Bohr's theory also some have some drawbacks. Now we will discuss the drawbacks of Bohr's atomic theory. Drawbacks of Bohr's theory. ठीक है, क्या-क्या ड्रॉबैक है वो हम लोग चेक करने वाले हैं। फर्स्ट ड्रॉबैक क्या है, it applicable only for hydrogen like elements. ये जो थ्योरी है बोर थ्योरी, वो ओनली किसके लिए एप्लीकेबल होती है, आपके हाइड्रोजन लाइक एलिमेंट्स के लिए अप्लाई होती है। फॉर एग्जांपल जिसके अंदर ओनली वन इलेक्ट्रॉन है, only applicable for hydrogen like elements. Hydrogen like element क्या हो गया, hydrogen, L I two plus, helium plus, इस टाइप के। इफ आप ये थ्योरी बोरोन पे लगाएंगे तो अप्लाई नहीं होगी, ठीक है, उसका स्पेक्ट्रम डिफरेंट आएगा इसकी बोर्स की कैलकुलेशन से, ठीक है। तो ये थ्योरी ओनली किसके लिए एप्लीकेबल है, हाइड्रोजन लाइक एलिमेंट्स के लिए एप्लीकेबल है। सेकंड क्या है कि जो ये स्पेक्ट्रम मिल रहा था ना, हमने देखा था ना हाइड्रोजन में जो स्पेक्ट्रम मिल रहा था हमको, जो रेडिएशन मिल रहा था ना, इमिशन स्पेक्ट्रम हमने देखा था। इफ हम उस लाइन स्पेक्ट्रम को इलेक्ट्रिक फील्ड या मैग्नेटिक फील्ड से पास करते हैं तो वो स्पेक्ट्रम क्या हो जाता है, स्प्लिट हो जाता है, ठीक है। क्या बोल रहे हैं हम लोग, splitting of line spectrum in magnetic field and electric field. क्या है कि ये जो लाइन स्पेक्ट्रम है, इफ इसको मैग्नेटिक फील्ड और इलेक्ट्रिक फील्ड से हम लोग पास करें तो वो क्या हो जाता है, स्प्लिट हो जाता है और उसको बोर एक्सप्लेन नहीं कर सकता, ठीक है। मैग्नेटिक फील्ड से जो स्प्लिटिंग होती है उसको बोलते हैं हम जीमान इफेक्ट। आपको डीप में नहीं जाना, बस आपको पता होना चाहिए मैग्नेटिक फील्ड में जो लाइन स्प्लिट होती है उसको क्या बोलते हैं, जीमान इफेक्ट। और इलेक्ट्रिक फील्ड में जब स्प्लिट होता है तो उसको हम बोलते हैं स्टार्क इफेक्ट, स्टार्क इफेक्ट। तो आप ऐसे भी बोल सकते हैं सिंपली कि Bohr's theory does not explain the Zeeman and Stark effect. Okay, third, third क्या था, बोर ने जो भी हमारे कैलकुलेशन की थी उसमें इलेक्ट्रॉन को कैसे ट्रीट किया था, इलेक्ट्रॉन को उसने पार्टिकल बोल के यूज किया था ना, इलेक्ट्रॉन को उसने वेव नेचर को लिया ही नहीं था, ठीक है। तो इसमें क्या है, Bohr treated electron as particle, ठीक है, बोर ने इलेक्ट्रॉन को पार्टिकल लिया। अब इसको पार्टिकल लेने से चेंजेस क्या आया, क्या प्रॉब्लम आ गई पार्टिकल लेने से इलेक्ट्रॉन को? उस बोर ने, हमको याद है, बोर ने रेडियस भी कैलकुलेट कर दी थी और वेलोसिटी भी कैलकुलेट कर दी थी। रेडियस आपकी कितनी आ रही थी, रेडियस आ रही थी आपकी, याद है आपको, fifty two point nine, fifty two point nine N square by Z picometre, और वेलोसिटी आपके आई थी two point one eight into ten to the power six. मैं बता देता हूँ बोर की कैलकुलेशन से वेलोसिटी इतनी आई थी, into Z by N metre per second. तो बोर ने क्या किया था, सेम टाइम पे आपकी रेडियस भी कैलकुलेट कर दी थी और वेलोसिटी भी कैलकुलेट कर दी थी। वेलोसिटी कैलकुलेट हो गई मतलब मोमेंटम कैलकुलेट हो गया, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन तो आपको पता है। बट हाइजेनबर्ग ने क्या बोला है कि इलेक्ट्रॉन हमारा वेव नेचर को फॉलो कर रहा है, एक साथ आप दोनों वैल्यू कैलकुलेट नहीं कर सकते, उसमें कुछ ना कुछ एरर होगी। तो मतलब ये दोनों वैल्यू कैसे कैलकुलेट की ना, तो ये क्या गलती कर दी उसने, उसने बोर ने गलती कर दी कि उसने ओनली क्या, कौन सा नेचर को फॉलो किया, पार्टिकल नेचर को फॉलो किया, वेव नेचर को फॉलो नहीं किया। तो ये कुछ ड्रॉबैक्स है, ठीक है, इसके अलावा भी ड्रॉबैक्स है, इतने याद करने से आपके हो जाएंगे।